फ्रेंड्स, welcome. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी स्वस्थ होंगे। हम चेक कर रहे हैं आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं एंड उनका नेक्स्ट मूव आपके लिए क्या हो सकता है। आप लोगों का पास्ट लाइफ कनेक्शन है, आप लोग सोलमेट्स हो सकते हैं, twin flames हो सकते हैं and Cancer, Pisces, Scorpio, Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius, six number, two number, ten, seven और एट नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं या फिर आपके पर्सन के लिए। फ्रेंड्स, रीडिंग टाइमलेस है, जब भी देखेंगे ना तभी रेजोनेट करेगी, लेकिन साथ ही में जनरल और कलेक्टिव भी है, तो जितनी रेजोनेट करे उतनी रख लें एंड बची हुई को जाने दें। फर्स्ट कार्ड है हमारा मोमेंट टू मोमेंट। मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि दो सिचुएशन को आपके पर्सन लगातार बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं। फर्स्ट ऑब्वियसली आप हैं, सेकंड उनका करियर, उनकी फैमिली, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हो सकती हैं। Past lives, definitely past life के साथ डे ड्रीम का कार्ड है। हो सकता है आप में से कई लोग नो कांटेक्ट में हो या फिर लेस कांटेक्ट में हो। आपके पर्सन बहुत ज़्यादा डे ड्रीम कर रहे हैं, आपके साथ बिताए गए पास्ट मोमेंट्स को विजुलाइज कर रहे हैं, मेमोराइज कर रहे हैं, याद कर रहे हैं, मिस कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा डे ड्रीमिंग कर रहे हैं। वो आपके साथ बिताए गए मोमेंट्स को बहुत मिस कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा डे ड्रीमिंग कर रहे हैं, पास्ट मोमेंट्स को बहुत विजुलाइज कर रहे हैं और प्रेजेंट सिचुएशन में काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं। फर्स्ट थिंग इज़ दिस, वो आपको मिस कर रहे हैं। Second thing is this, family को मनाने की कोशिश कर रहे हैं। करियर में भी हो सकता है उनके इशू हो जिसको स्टेबल करने की कोशिश कर रहे हों। तो ऐसी वाइब्रेशंस यहाँ पर हैं। एंड इनका नेक्स्ट मूव क्या होगा, लेट्स चेक. नेक्स्ट मूव इनका सिजोफ्रेनिया है। ये काफ़ी कंफ्यूज रहेंगे, स्टक रहेंगे, इन्हें नहीं समझ में आएगा कि क्या करना चाहिए। एंड देन अवेयरनेस का कार्ड है और देन द मास्टर का कार्ड है। हो सकता है आप इनकी हीलिंग करा रहे हैं या हीलिंग कर रहे हैं या इन्हें हीलिंग वाइब्रेशन सेंड कर रहे हैं। तो मैं ये देख पा रही हूँ कि ये पर्सन ना सिजोफ्रेनिया के कार्ड से मोर इंट्यूटिव होते हुए दिखाई देते हैं, अवेयरनेस के कार्ड से कंफ्यूजन से बाहर निकलते हुए दिखाई देते हैं, द मास्टर के कार्ड से डिवाइन के ब्लेसिंग्स के साथ आप लोगों का रीयूनियन और मैरिज इन फ्यूचर होता हुआ दिखाई देता है। May God bless you. And अब हम चेक करते हैं कि टाइमिंग क्या रहेगा उसका। ओम Sai Ram. Seven, seven weeks, seven months, seven days आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो सकते हैं। May God bless you friends. Positive रहिए, पॉजिटिवली मैनिफेस्ट करते रहिए और इस रिलेशनशिप की हीलिंग ज़रूर कराइए, क्योंकि यहाँ ऐसी वाइब्रेशंस आ रही हैं कि हीलिंग बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप लोग सोलमेट्स हैं, twin flames हैं, जर्नी ईजी नहीं है, फैमिली इन्फ्लुएंस आपके कनेक्शन में है जिनको मनाना आसान नहीं है। कोई तीसरा पर्सन होना तो उसको हम रूडली भी मना सकते हैं, लेकिन फैमिली को प्यार से हैंडल करना पड़ता है, फैमिली के साथ हमारे इमोशंस कनेक्ट होते हैं, तो चीज़ें हैंडल करनी और भी डिफ़िकल्ट हो जाती हैं। So may God bless you friends, take care. The master का कार्ड इंप्लाई करता है कि डिवाइन आपके साथ हैं और आपके लिए गाइडेंस कार्ड निकालूं तो ट्रैवलिंग। डिवाइन आपको कह रही है कि आप अपनी जर्नी में आगे बढ़ते रहो।
बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें आएंगी, रुकावटें आएंगी, ब्लॉकेज आएंगी, बट स्टिल डिवाइन की हेल्प से, डिवाइन की ब्लेसिंग से आपको रास्ते मिलते रहेंगे, डायरेक्शन मिलती रहेंगी और फाइनली आप लोग अपनी मंजिल तक पहुंचोगे। So may God bless you friends, take care. अगर रीडिंग पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें।